जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज बात करेंगे पुलिस की वर्दी देखकर उनकी रैंक कैसे पता करें। साथियों, सभी की यूनिफॉर्म का जो कलर होता है वो सेम ही होता है। जो हम बता सकते हैं, उनके कंधे पर जो लगी हुई पट्टी होती है उस पर जो प्रतीक चिन्ह होते हैं, तो उससे हम बता सकते हैं कि पुलिस विभाग में कौन कितनी बड़ी पोस्ट पर है। तो आज हम जानेंगे पुलिस विभाग का सबसे छोटा पद कौन सा होता है, सबसे बड़ा पद कौन सा होता है, पुलिस विभाग में टोटल कितने पद होते हैं, कौन किसके अंडर में काम करता है, किसको कितना वेतन मिलता है। तो आज मैं आपको पूरे डिटेल में बताने वाला हूं। आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, बात करते हैं पुलिस विभाग के सबसे पहले पद की और सबसे छोटे पद की। तो पुलिस विभाग का सबसे छोटा पद होता है साथियों पुलिस कांस्टेबल का, जिसको हम पुलिस हवलदार भी कहते हैं। साथियों, पुलिस हवलदार की जो पहचान होती है, इनके कंधे पर जो पट्टी होती है वो बिल्कुल प्लेन होती है, यानी कि उस पर किसी भी प्रकार का कोई आइकन नहीं होता है। तो यहां से हमें पता चलता है कौन है, पुलिस कांस्टेबल हैं। और इनकी जो सैलरी होती है बीस हजार रुपए से लेकर चालीस हजार रुपए तक इनका वेतन रहता है। बात करें साथियों पुलिस विभाग के दूसरे पद की, तो इससे बड़ा पद होता है साथियों सीनियर पुलिस कांस्टेबल। इनका जो पहचान हमें करनी होती है, इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपके दो लाइनें बनी हुई होती हैं। कुछ स्टेट में आपको ये येलो कलर की होती हैं, कुछ स्टेट में आपका रेड कलर के दो एरो बने हुए होते हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि कौन है, सीनियर पुलिस कांस्टेबल हैं। और यदि हम इनकी सैलरी की बात करें तो इनकी सैलरी पच्चीस हजार रुपए से लेकर बयालीस हजार रुपए तक इनकी सैलरी रहती है। बात करें साथियों तीसरे पोस्ट की, तो तीसरी पोस्ट होती है साथियों हेड कांस्टेबल की। हेड कांस्टेबल की जो पहचान होती है साथियों, इनके कंधे पर पट्टी पर आपकी ये तीन एरो के निशान बने होते हैं। तो इससे हमें पता चलता है कौन है भाई, हेड कांस्टेबल हैं। हेड कांस्टेबल की यदि हम सैलरी की बात करें तो पच्चीस हजार रुपए से लेकर बयालीस हजार रुपए तक इनकी सैलरी रहती है। बात करते हैं साथियों फोर्थ पोस्ट की, तो फोर्थ पोस्ट होती है साथियों पुलिस में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एएसआई। तो यानी कि इनको पुलिस विभाग का सबसे छोटा अधिकारी भी कहा जाता है। इनकी जो पहचान होती है साथियों, इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपकी दो लाइनें बनी होती हैं, एक ब्लू कलर की और एक रेड कलर की, और एक साथ के साथ क्या होता है, स्टार यहां पर बना हुआ होता है। तो इससे हमें पता चलता है कौन है भाई, एएसआई है। यदि सैलरी की बात करें तो पैंतीस हजार चार सौ रुपए से लेकर सत्तर हजार रुपए तक इनकी सैलरी हो सकती है। तो जो सैलरी डिपेंड करती है वो डिपेंड करती है किसके ऊपर, अलग-अलग स्टेट में सैलरी अलग-अलग हो सकती है। इससे आगे बात करें साथियों, नेक्स्ट जो पोस्ट आती है वो आती है सब इंस्पेक्टर की, यानी कि एसआई की, जो कि काफी फेमस है, जिसको हम क्या कहते हैं, दरोगा भी कहते हैं। तो साथियों इसकी जो पहचान होती है, दरोगा की जो हमें पहचान करनी होती है, इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपकी दो लाइनें बनी हुई होंगी, एक रेड कलर की, एक ब्लू कलर की, और साथ के साथ दो स्टार लगे हुए होंगे। तो टू स्टार को हम क्या कहते हैं भाई, दरोगा कहते हैं। और यहाँ पर ध्यान कीजिएगा कि एक रेड कलर की लाइन और एक ब्लू कलर की लाइन होनी चाहिए। और यदि हम इनकी सैलरी की बात करें साथियों, तो सैलरी इनकी छत्तीस हजार रुपए से लेकर बहत्तर हजार रुपए तक इनकी सैलरी रहती है।
सैलरी आपका जो डिपेंड करेगी वो स्टेट के ऊपर डिपेंड करेगी। इससे आगे बात करें साथियों, इससे ऊपर का जो पद होता है वो आता है एपीआई, यानी कि असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर। इनकी जो हमें पहचान करनी होती है साथियों, ये आपका इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपके तीन स्टार सिल्वर के लगे हुए होंगे, साथ के साथ आपकी एक रेड कलर की लाइन होगी, तो उससे हमें पता चलेगा कौन है भाई, ये एपीआई है, असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर, जिनकी ड्यूटी ज्यादातर कहां पर होती है, थाने में होती है। इससे आगे बात करें साथियों, नेक्स्ट आता है इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर जो होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, थाना इंचार्ज भी बोलते हैं। तो ये थाना इंचार्ज होते हैं, इनकी जो पहचान होती है साथियों वो ये होती है, इनके कंधे पर जो पट्टी होती है उस पर आपका एक रेड कलर की लाइन होगी, एक ब्लू कलर की लाइन होगी और तीन स्टार लगे हुए होंगे। तो उससे हमें पता चलेगा कि कौन है भाई आपका ये इंस्पेक्टर है। इंस्पेक्टर के ऊपर काफी ज्यादा दायित्व होता है, उनके एरिया जो होता है उनके अंडर में जो चौकियां आती हैं उनका सबका उनको ही देखना होता है। इससे आगे बात करें साथियों, नेक्स्ट जो पोस्ट आती है वो आती है साथियों डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि डीएसपी की पोस्ट आती है। डीएसपी की जो हमें पहचान करनी होती है साथियों, इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपके तीन स्टार बने होते हैं। काफी सारी स्टेट में इनको क्या कहा जाता है भाई, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस भी कहा जाता है, एसीपी भी इनको काफी सारी स्टेट में कहा जाता है। इससे आगे बात करें साथियों, जो नेक्स्ट पोस्ट आती है वो आती है साथियों किसकी, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि एएसपी। डीएसपी से जो ऊपर का पद होता है वो किसका होता है भाई, एएसपी का होता है। और इनकी जो हमें पहचान करनी होती है तो यहां से शुरुआत होती है, जो कंधे पर लगा हुआ होता है अशोक स्तंभ का, यहां से शुरुआत होती है अशोक स्तंभ की। और इनको कुछ स्टेट में क्या कहा जाता है भाई, additional deputy commissioner of police भी कहा जाता है, यानी कि एडिशनल डीसीपी भी कहा जाता है। बात करें साथियों इससे नेक्स्ट पोस्ट की, तो नेक्स्ट पोस्ट आती है साथियों किसकी, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि एसपी की। और इनकी जो हमें पहचान करनी होती है साथियों, इनके कंधे पर जो पट्टी लगी होती है उस पर आपका एक अशोक स्तंभ बना होगा और साथ के साथ एक क्या लगा होगा, स्टार लगा होगा। तो यहां से पता चलता है भाई हमें कौन है भाई, ये एसपी हैं। और इनको कुछ स्टेट में क्या कहा जाता है, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस भी कहा जाता है, यानी कि डीसीपी भी कहा जाता है। इससे आगे बात करें साथियों नेक्स्ट पोस्ट की, तो नेक्स्ट पोस्ट आती है साथियों सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि एसएसपी, यानी कि एसपी से बड़ी पोस्ट होती है किसकी भाई, एसएसपी की। और इनकी जो पहचान होती है साथियों, इनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ होगा और साथ के साथ दो स्टार लगे हुए होंगे। तो यहां से हमें पता चलता है ये कौन है भाई, आपका एसएसपी है। एसएसपी की कुछ स्टेट में क्या कहा जाता है भाई, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस, यानी कि डीसीपी भी कहा जाता है। बात करें साथियों नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट पोस्ट आती है साथियों पुलिस विभाग में, वो होती है साथियों क्या, deputy inspector general of police, यानी कि डीआईजी।
डीआईजी की जो हमें पहचान करनी होती है साथियों, यहाँ से आपका आईपीएस की रैंक शुरू होती है। तो यहाँ पर आपका एक अशोक स्तंभ बना हुआ होगा, तीन आपके स्टार लगे हुए होंगे और साथ के साथ नीचे लिखा होगा आईपीएस, यानी कि नीचे आईपीएस लिखा होगा, तीन स्टार होंगे और साथ के साथ क्या लगा होगा, अशोक स्तंभ होगा। तो यहाँ से शुरुआत होती है भैया किसकी, डीआईजी। और डीआईजी किसके ऊपर होता है भाई, एसएसपी के ऊपर होता है। और इसको हम क्या कहते हैं, कुछ स्टेट में एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस यानी कि एडिशनल सीपी भी कहा जाता है। तो कुछ स्टेट में आपको ये नाम से भी कहा जाता है। इससे आगे बात करें साथियों, जो नेक्स्ट पोस्ट आती है पुलिस विभाग की, तो वो आती है इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि आईजी की पोस्ट होती है। और इनकी जो पहचान होती है साथियों, वो आपका क्या होगा, एक स्टार होगा, एक आपकी तलवार होगी, एक डंडे का यानी कि क्रॉस ये निशान होता है इस टाइप से, एक तलवार और डंडे का, और नीचे लिखा हुआ क्या, आईपीएस। तो यहाँ से हमें पता चलेगा ये कौन है भाई, आईजीपी है। साथ इसके इनको कुछ स्टेट में क्या कहा जाता है भाई, जॉइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस यानी कि जेसीपी भी कहा जाता है। कुछ स्टेट में इनको जेसीपी भी कहा जाता है। इससे आगे बात करें साथियों, जो नेक्स्ट पोस्ट आती है पुलिस विभाग की, तो वो होती है साथियों additional director general of police यानी कि एडीजीपी। तो ये किसके ऊपर का पद होता है भाई, आईजीपी के ऊपर का पद होता है। और इनकी जो पहचान होती है साथियों, एक आपका अशोक स्तंभ बना हुआ होगा, इनके आपका एक तलवार और आपका एक डंडे का क्रॉस निशान होगा, नीचे आईपीएस लिखा हुआ होगा और इनको एक बैच मिला हुआ होता है। तो इससे हमें पता चलता है कौन है भाई, एडीजीपी है। तो इस ये पुलिस विभाग का बहुत बड़ा पद होता है अपने आप में। इससे आगे बात करें साथियों नेक्स्ट पद की, तो नेक्स्ट पद होता है साथियों पुलिस विभाग का डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि डीजीपी। और इनकी हमें पहचान कैसे करनी होती है साथियों, इनकी पहचान होती है इनके कंधे पर क्या होगा, एक अशोक स्तंभ होगा, एक डंडे का निशान होगा, जो आपका तलवार का निशान होगा क्रॉस, और नीचे लिखा होगा आईपीएस। यहां से हमें पहचान होगी क्या है भाई, आपका डीजीपी है। जो आपका डीजीपी होता है वो एडीजीपी के ऊपर का पद होता है। अब बात करें साथियों नेक्स्ट पद की, और नेक्स्ट क्या ये लास्ट पद है, आ, कुछ स्टेट में ये होता है, बाकी स्टेट में आपका लास्ट बस वहीं पर हो जाता है। तो कुछ स्टेट में आपका ये पद होता है डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो, बहुत कम स्टेट में आपका ये पद है पुलिस विभाग में। और इसकी जो पहचान होती है साथियों, इसकी पहचान होती है इनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ होगा, एक स्टार होगा और एक आपका तलवार का निशान, डंडे का निशान और नीचे लिखा होगा आईपीएस। तो कुछ ही स्टेट में आपका ये पद है डीआईबी का। डीआईबी जो काफी कम स्टेट में है, तो जो लास्ट हो जाता है वो कहां पर हो जाता है भाई, डीजीपी पे ही लास्ट हो जाता है। तो ये होते हैं टोटल पुलिस विभाग में आपकी पद। तो साथियों ये होती है पुलिस विभाग का सबसे बड़ा पद। तो साथियों यदि आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और एक अपने प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। यदि आपको भी पुलिस विभाग में जाना है तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।